तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो renegade immortal के एपिसोड नंबर 309 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि अभी तक हमने पिछले एपिसोड में देखा कि wang lin के पीछे कई सारे बंदे पड़ चुके होते हैं, जो कि वर्ल्ड स्टेज के बंदे होते हैं। अब देखो वो बैटल फील्ड के बीच में आ चुका था, जिसके बीच में एक एल्डर ने wang lin को देख लिया होता है और अभी के मर्तबा वो उसका पीछा करना शुरू कर देता है और उसको खरीदने लगता है। और इसी के साथ दिखाया जाता है वहाँ पे एक बैटल फील्ड में चार ऑरा इरप्ट होने लगती है, जो कि असल में वो चार मिड स्टेज वॉइड ट्रिबुलेंट बंदे से आ रही होती है। और जैसे ही वहाँ पे वो सभी बंदे आते हैं, वहाँ के सारे बंदों का नज़र उसकी तरफ ही जाने लगता है। और हमें दिखाया जाता है लू वेन वेन को, जो कि वहाँ पर देखकर हैरान हो जाता है, क्योंकि वो चार बंदे ग्रीन डेविल मैसेंजर होते हैं, जो कि ओल्ड मैन झाओ की तरफ से बैटल कर रहे होते हैं। और जैसे ही वो लोग वहाँ पे आते हैं, जितने भी बंदे होते हैं उन सब के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे एंट्री हो चुकी होती है चार और वर्ल्ड ट्रिबुलेंट बंदों की, जो कि असल में आए हुए थे हम ताकि वो यहाँ के बंदों को आसानी से मारकर wang lin का खात्मा कर सके। अब लू वेन वेन का चेहरा पूरी तरह से पीला पड़ जाता है। उसे लग रहा था कि यहाँ पे वो उसको ही मारने के लिए आए हैं, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि वो चार जो बंदे आए हैं वो अभी wang lin को निशाना बनाकर आए हैं। अब लू वेन वेन की आंखों को दिखाया जाता है जिसमें डर साफ था। वो सबसे कहता है जल्दी चलो, हमें अंडरग्राउंड पैलेस के अंदर जाकर वहाँ के एंट्रेंस को सील करना होगा। अब दिखाया जाता है बिना किसी रिमाइंडर के जितने भी बंदे होते हैं वो उन सब पे अटैक कर देते हैं। अब जो वहाँ पे अंडरग्राउंड पैलेस होता है वो उनका लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस होता है। मतलब मान लो कि उन पे बहुत बड़ी पावरफुल फोर्स अटैक कर ली, जैसे अभी कर रही है, तो उनके पास बचने का एक ही तरीका है कि वो अंडरग्राउंड पैलेस में जाके अंदर से एंट्रेंस को ही सील कर दे, ताकि वो अपनी लाइफ बचा सके जब तक कि रीइंफोर्समेंट ना आया। फिर दिखाया जाता है कि ऑर्डिनरी कल्टीवेटर्स वो तो पहले से ही भाग चुके थे अंडरग्राउंड पैलेस में, क्योंकि वो जान चुके थे कि वो इन सब का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिर्फ हेवनली बुल कंटिनेंट के कल्टीवेटर्स ही ऐसा कर सकते थे। ग्रीन डेविल कंटिनेंट के कल्टीवेटर्स अर्थ के अंदर जहाँ पे वो अंडरग्राउंड पैलेस है वहाँ पे नहीं जा सकते थे। और यहाँ पे बताया जाता है कि वो फॉर्मेशन पहले से ही एग्जिस्ट कर रही थी, जो कि अपने फुल पावरफुल पोटेंशियल को अभी भी गैदर करके रखे हुए थी। और दिखाया जाता कि वो लोग उसी की तरफ भागने लगते हैं। और बात रही wang lin की, तो अभी भी उसी फॉग के अंदर था जहाँ पे वो चारों पावरफुल ऑरा wang lin का पीछा कर रहा था, जिसके बारे में उसे भी समझ जाता है। वो ये समझ जाता है कि उसे भी अंडरग्राउंड पैलेस के अंदर जाना ही होगा। अगर वो यहाँ पे गया, यहाँ पे रह गया, तो वो उन सब के हाथों कुत्ते की मौत मारा जाएगा। और वहाँ पे उस अंडरग्राउंड पैलेस की तरफ जाने लगता है। उसे पता था कि वो अंडरग्राउंड पैलेस सील होने वाला है और उसमें सबसे पहले उसको एंटर करना है। इसके बाद दिखाया जाता है कि वो उधर भागने लगता है। wang lin हेसिटेट नहीं करता है, मॉस्किटो किंग के साथ ही उस तरफ निकल पड़ता है ताकि वो उस अंडरग्राउंड एरिया में जा सके। लेकिन दिखाया जाता है कि वहाँ का जो टेलीपोर्टेशन होता है वो सील कर दिया जाता है। Wang lin सिंह अपने स्पीड पे ही निर्भर कर सकता था और दिखाया जाता है कि वो अंडरग्राउंड पैलेस से सिर्फ 500 फीट की दूरी पे होता है, तभी उस पर अटैक हो जाता है। इसी के साथ हमें ग्रीन डेविल मैसेंजर को भी दिखाया जाता है जिसका नाम जैंग होता है। वो Wang lin को हंट डाउन करने लगता है और सभी उस पर अटैक पे अटैक करने लगते हैं। अब Wang lin को दिखाया जाता है जो कि उस अटैक को देखकर यहाँ पे घबरा जाता है क्योंकि वो उसको आके लग जाते हैं, उसके मुंह से खून निकलने लगती है। लेकिन वो कैसे भी करके उस अंडरग्राउंड पैलेस की तरफ जाना चाहता था, लेकिन वो वाइट ट्रिवलेंट के बंदे उसे अंदर जाने ही नहीं दे रहे होते। यहाँ तक कि लू वेनवेन भी उसके मुंह से भी खून निकल आता है, लेकिन वो भी अपनी पूरी जी जान लगा के उसी अर्थ अंडरग्राउंड एरिया की तरफ भागने लगता है और एक ग्रीन डेविल उसका पीछा करने लगता है। लेकिन दिखाया जाता है कि वो उसके अंदर घुस जाता है और यहाँ पे Wang lin को ये बात अच्छे से पता थी कि Wang lin नहीं लू वेन ने जब उस अर्थ अंडरग्राउंड पैलेस में जाएगा तो वो सबसे पहले उस अंडरग्राउंड पैलेस को सील करना ही चूज करेगा, इसलिए वो अपनी स्पीड को और भी बढ़ाने लगता है। लेकिन जैंग डोंगजोंग को दिखाया जाता है जो कहता है कि ये ख़त्म हो गया और वो Wang lin पे अटैक करता है। टेरिफाइंग ग्रीन लाइट Wang lin की तरफ बढ़ने लगती है और Wang lin भी उस तरफ देखता है। जैसे ही वो अटैक उस तरफ आ रहा होता है तभी एक ब्लू अम्ब्रेला सामने आ जाता है। अब ब्लू अम्ब्रेला Wang lin का ही एक ट्रेजर होता है जो कि उसके अटैक को रोकने की मदद कर रही होती है और दिखाया जाता है कि वो अम्ब्रेला एक्सप्लोर होता है, वहाँ पे चारों तरफ धमाके होते हैं और फिर से उसके मुंह से खून निकलने लगती है। वो अभी भी अंडरग्राउंड एरिया से 500 फीट की दूरी पे होता है। नॉर्मली देखा जाए तो अपने एक ब्रेथ के अंदर ही वो इतने डिस्टेंस को कवर अप कर सकता था, लेकिन वो सब उसको जाने ही नहीं दे रहे होते हैं। अब दिखाया जाता है कि वो अभी के दौरान दो वॉइड ट्रिबुलेंट को फेस कर रहा होता है, उसके मुंह से और खून निकलने लगती है। और लू वेनन को भी दिखाया जाता है जो कि Wang lin को देखता है, जिसके बाद वो अंडरग्राउंड पैलेस की तरफ निकल पड़ता है क्योंकि वो यहाँ पे Wang lin को इन सारे एल्डर्स के हाथों मरवा देना चाहता था। अब दिखाया जाता है कि वो अंदर आ चुका होता है और अर्थ से फ्लक्चुएशन आने लगती है जो कि ये दर्शा रही थी कि वो अंडरग्राउंड पैलेस सील हो रही है, जिसको देखकर Wang lin की आंखें लाल हो जाती है और वो पागल सा हो चुका था। और दिखाया जाता है इसी के साथ वो जांग डाओ पे अपने 30 मिलियन डाओ सोल गॉड से अटैक कर देता है। मतलब कि उसने अभी तक जितने भी मिलियन सोल डाओ गॉड को कलेक्ट करके रखा था वो इस वक्त यूज कर देता है, वो उनको उसकी तरफ भेजता है। अब देखो उसको भेजते वहाँ पे जोर का धमाका होता है। Wang lin के पास उतना टाइम नहीं था सोचने का, वो उन सबको फेंकने के पास डायरेक्ट और अंडरग्राउंड पैलेस की तरफ भागने लगता है और वहाँ पे ग्रीन डेविल मैसेंजर थोड़े समय के लिए रुक जाता है क्योंकि 30 मिलियन दो सोर्स का एक्सप्लोजन बहुत ज़्यादा होता है जो कि mid stage void tribulant cultivators को भी डराने के लिए काफ़ी होता है। यहीं पे चांस होता है कि वो उसके अंदर इंटर हो जाता है और वो सिर्फ उसके बंद होने से थोड़ी देर पहले ही इंटर हुआ था, मतलब थोड़ा सा भी लेट होता तो wang lin वहाँ पे बाहर ही अटका रह जाता और वो उन सारे एल्डर्स के द्वारा मारा जाता। अब जैसे ही wang lin इंटर करता है उसकी मानो सांसें फूल चुकी थी, उसके मुंह से खून निकलने लग रहा था। वो कैसे भी करके अपने आप को संभालता है, अगर वो थोड़ा सा भी स्लोअर होता तो वो बाहर की तरफ फंस कर रह जाता और एक साथ छः mid stage white tribulation old monster का सामना कर पाना उसके लिए भी नामुमकिन जैसा था। वो चाहे अपनी तीनों ज़िंदगी को क्यों न दाव पे लगा दे, उसके पास सर्वाइव करने का कोई भी चांस था ही नहीं। वहाँ तो उसको एक अर्ली स्टेज के वाइट ट्रिबुलेंट बंदे को मारने में फटने लगती है, तो सिक्स बंदों को वो कैसे मार सकता है। लेकिन बताया जाता है कि वो अपनी जान बचाने के लिए थर्टी मिलियन डॉ सोल्स का यहाँ पे सेक्रीफाइस किया होता है, जिसके कारण उसे भी अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि वो उन सभी थर्टी मिलियन गार्ड्स और डोल को अगर प्रॉपरली यूज़ करता तो वह आराम से एक mid stage white tribulation old monster को सीरियसली इंजर्ड कर सकता था। लेकिन उसने अभी सिर्फ उसको ब्लास्ट करने में ही ख़त्म कर दिया था और अपने आप को एक चांस दिया था कि उन सब के हाथों से एस्केप कर सके। लेकिन वो कहता है कि जाने दो, वो यहाँ पे चला गया तो क्या हुआ, जब तक मैं जिंदा हूँ मेरे पास कई तरीके हैं अपने आप को पावरफुल बनाने के लिए। अब दिखाया जाता है wang lin को जो गुस्से में कहता है जाओ डोंग जोंग, मैं इस बात को याद रखूंगा। यहाँ पे उसके साथ ही पहली दफ़ा हुआ था कि वो इमॉर्टल एस्ट्रल कॉन्टिनेंट में आने के बाद ऐसी डेंजर सिचुएशन में फंसा हो और उसके पास ऐसा कभी भी सिचुएशन नहीं हुआ था। wang lin हमेशा अपने रिवेंज को याद रखता है। उसने जाओ डोंग जोंग के इस लाइफ को लेने की अटेम्प्ट को सोच रखा था। उसने कहा था कि मैं ज़रूर एक दिन पावरफुल बनूंगा और मारूंगा। अब पावरफुल होने की क्या बात कर रहे, वो कुछ एपिसोड्स के बाद ही उसे मारने वाला है। अब दिखाया जाता है कि वो लू वेन वेन के सेल्फिशनेस से भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है, क्योंकि उसने उसके आए बिना ही उस अंडरग्राउंड पैलेस को सील करने की कोशिश की होती है और उसने पहले भी उस पर अटैक करवा रखा था, इसके कारण उस पर और भी गुस्सा आने लगा था। वो यहाँ पर इमॉर्टल एस्ट्रल कॉन्टिनेंट में आया था जहाँ पे उसका कोई नहीं था, उसका किसी से पहले से फाइट नहीं चल रहा था, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो कि उसके साथ ऐसे ही ना समझ के फाइट लेना चाहते थे। इसके कारण उसे और भी गुस्सा आने लगता है और वो अपने मन को बदल देता है कि वहाँ पे ये मारने के लिए तो नहीं आया था, लेकिन वो सबको चुन चुन को मारेगा। दिखाया जाता है wang lin उस अर्थ के और भी डीपर हिस्से में जाने लगता है जहाँ पे उसे अंडरग्राउंड पैलेस दिखता है, जहाँ पे दिखाया जाता है कि उस फॉर्मेशन पे अटैक करने की कोशिश हो रही थी। अब बाहर के समय में जो six mid stage white tribulants के बंदे थे वो यहाँ पे बैठने वाले तो नहीं थे, वो सभी उस फॉर्मेशन पे अटैक करने लगते हैं और दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो अंडरग्राउंड पैलेस के और भी डीपर हिस्से में आ चुका था और बताया जाता है कि उनमें से सिर्फ वन थाउजेंड कल्टीवेटर्स ही भाग पाए थे। वो सभी चिंतित थे कि आखिर उनका क्या होगा। वो देख रहे थे कि यहाँ पे वो सिक्स जो वॉइड ट्रिबुलेंट के बंदे हैं वो फॉर्मेशन को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और वो सबके ऐसे ही लगातार तोड़ने के बाद यहाँ पे ये फॉर्मेशन ज़्यादा देर तक नहीं टिकने वाली है और जब वो फॉर्मेशन टूट जाएगा तो वो सभी मारे जाएंगे। अब चाहो तब धमाके ही धमाके हो रहे हैं और वो सभी इस प्रेशर के अंदर काफ़ी ज़्यादा डर रहे होते हैं। और हमें बाकी सारे बंदों को दिखाया जाता है जो कहते हैं कि ये ख़त्म हो चुका है। कुछ बंदे कहते हैं कि आखिरकार ग्रीन डेविल कॉन्टिनेंट का रीइंफॉर्मेशन यहाँ पे आ गए, लेकिन हमारे रीइंफॉर्मेशन क्यों नहीं आए, आखिरकार हम लोग इस प्लेस को क्यों गार्ड कर रहे हैं। यहाँ पे सब लोग ऐसी ही ऊंची नीची बातें करने लगते हैं क्योंकि सबको अपनी अभी जान की पड़ी हुई होती है। और Wang lin उन सबको बिल्कुल भी फिक्र नहीं था कि इन सब का क्या होता है, पहले से डिस्ट्रॉय ही क्यों ना हो जाए, उसे तो बस अभी जाओ डोंग जोंग से बदला लेना होता है। बस उसे एक मौका चाहिए था कि कैसे भी करके वो उसे मार दे, लेकिन उसके लिए पहले उसको अपनी पावर को बढ़ाना होगा। और अब फिर वो इस सब के बारे में सोचने लगता है और यहाँ पे वो कहता है कि मुझे रास्ते निकालने होंगे ताकि मैं खुद को और भी स्ट्रांग बना सकूं। अब बताया जाता है कि ऐसे बहुत ही लंबा अरसा गुजर चुका है, कभी भी उसको इतना प्रेशर नहीं आया है कि वो उससे स्ट्रांग बनना है। अब दिखाया जाता है हम बाकी सारे बंदों को जो कि डर में कांपने लगते हैं और वो सभी अपने सीनियर से पूछने लगते हैं, कहने लगते हैं कि आखिर हमारा क्या होगा, लेकिन वो सीनियर उसका कुछ जवाब नहीं देते। वहाँ पे एक मिडल एज मैन होता है जिसके पास कोई जवाब नहीं होता और वो बस अपनी चुप्पी साधे हुए होता है। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो सभी इसी में डर में भय में रह चुके हैं, सभी साइलेंट हो जाते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर एक, एक आवाज़ आता है जो कोई और नहीं लू वेनरेन होता है, जो सबसे कहता है कि आखिरकार तुम सब पैनिक क्यों कर रहे हो। अब सब लोग उसकी तरफ ही देखने लगते हैं। अब वेनरेन के पीछे या लू होता है जिसकी चेहरे पे खून लगी हुई होती है और वो भी उसका चुपचाप पीछा कर रही होती है। और उसके बगल में जीव डोंग डे होती है जो कि बहुत ही कमज़ोर लग रही होती है और वो भी बहुत ही सीरियसली इंजर्ड हो चुकी होती है। अब दिखाया जाता है कि उनके पीछे भी थ्री अर्ली स्टेज के वाइट ट्रिवलेंट कल्टीवेटर्स थे जो कि सेक्ट से आए हुए थे, मतलब नियर बाई सेक्ट के बंदे मौजूद थे। सभी अभी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुके थे और उन सब के पास भी कोई रास्ता नहीं था। अब लू वेनन उन सबको लीड करता हुआ आगे आता है और वहाँ पे वो सबसे कहता है कि इस बुढ़े का नाम है जुओ। अब लू वेनन उन सभी बंदों की तरफ देखता है, वो थोड़ा सा एक्साइटेड होता है, लेकिन वो यहाँ पे बाकी सारे केव की तरफ नहीं देखता है क्योंकि उन केव्स के ही अंदर एक केव में वो wang lin होता है जो कि वहाँ पे मौजूद होता है। अब वहाँ पे वो उन सबको उतना नहीं चेक करता है, जिसके बाद वो सबसे कहता है कि ये हमारे लिए बहुत ही क्रिटिकल मोमेंट है, हम यहाँ पे किसी को ब्लेम नहीं कर सकते हैं। जिसके बाद वो ओल्ड जुओ की तरफ देखने लगता है और कहता है कि क्या तुम्हारे पास कोई एक्सप्लेनेशन है इस सिचुएशन को लेकर। अब वो ओल्ड मैन की दिल कांप उठती है, वहाँ पे सबके सामने जाता है और सबसे कहता है कि बच्चे कल्टीवेटर्स तुम लोग, मैं अभी यहाँ का अंडरग्राउंड पैलेस का चार्ज हूँ और तुम लोगों ने सबने मुझे देखा होगा। लेकिन ये देखते ही लू वेनवेन कहता है कि जल्दी बकवास बंद करो। अब ये सुनकर वो जल्दी से कहता है कि देखो हम लोग जिस सिचुएशन में हैं, अभी हम पे सिक्स वर्ल्ड ट्रिलियन के ओल्ड मॉन्स्टर यहाँ पे अटैक कर रहे हैं। थर्ड मेरेडियन भी अपने फाइनल एज पे आ चुकी है और जब इसको यूज़ किया जाएगा तो हम इसको यहाँ से निकल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे वो कहता है कि पहले पैनिक मत करो, यहाँ पे हमारे पास एक लास्ट मेथड है जिसको कि हम यूज़ करके अपने आप के लाइफ को बचा सकते हैं। और वो कहता है कि इस मेथड को यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें अपने आप के फुल कल्टीवेशन को समन करना होगा ताकि हम अपने फुल कल्टीवेशन का यूज़ करके हेवनली बुल को समन कर सके और उस हेवनली बुल का यूज़ करके हम उसको अपने सोल आर्मर के रूप में यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे ओल्ड मैन वो सारी चीज़ें बताने लगता है और कहता है कि जब तुम उस सोल आर्मर को पहन लोगे तो तुम्हारी बॉडी के साथ मर्ज हो जाएगी, तुम्हारी कल्टीवेशन लेवल शॉर्ट टाइम के लिए बहुत ही टेरिफाइंग रूप से बढ़ जाएगी। अब ये सुनकर उन सब की सांसों में साँसें आती हैं। अब उन्होंने इसके बारे में कभी भी नहीं सुना होता है। उन्होंने तो इसके बारे में एग्जिस्टेंस के बारे में भी सवाल उठा रखा था कि क्या हेवनली बुल सच में एग्जिस्ट करता है, क्योंकि इन्होंने इसके बारे में सुन रखा था कि ये कितनी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। उन्हें नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होगा भी। अब देखो जो हेवनली बुल का सोल आर्मर होता है वो किसी के भी कल्टीवेशन लेवल को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है ओल्ड मैन को, सबसे कहता है कि यहाँ पे हमारे पास कुछ खतरे आ चुके हैं, लेकिन हमें यहाँ पे तुम सबकी मदद चाहिए ताकि हम तुम सबके कल्टीवेशन लेवल का यूज़ करके उसे समन कर सकें। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है लू वेन वेन को, जो कि उन सबसे कहता है कि देखो भाई लोग अभी ऐसा चल रहा है तो हमें तुम सबकी मदद चाहिए और यहाँ पर सिर्फ मैं ही ऐसा कर सकता हूँ। अब देखो लू वेन वेन के भी अपने अलग चीज़ होते हैं, वो अपने लिए ये सब कर रहा होता है क्योंकि वो भी उस सोल आर्मर को पहनना चाहता है। अब जो भी उस सोल आर्मर को पहनेगा उसे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने वाली होती हैं, उसकी पावर्स उसकी सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और लू वेनन उन सब की तरफ देख कर कहता है कि अभी खतरा काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पे मैं इसको पहनने वाला हूँ, अगर मैं यहाँ पे मारा जाता हूँ तो प्लीज़ मेरे लिए यहाँ पे शराब की बोतलें ला के रख देना मेरी अर्थी पे, मतलब मेरे जहाँ पे तुम दफनाओगे। जिसके बाद दिखाया जाता है कि उसके वर्ड्स चारों तरफ फैलने लगते हैं और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि क्या लू वेनरेन वहाँ पे वो अपने काम मंसूबों में कामयाब हो पाता है या फिर नहीं, और क्या Wang lin उसे वो सोल आर्मर पहनने देगा या फिर नहीं, आखिरकार वो इन सब चीज़ों से कैसे बचकर निकल पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।